नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सबों का स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले क्लास में हम लोग क्रिस्टलीय ठोस के गुणों के बारे में अध्ययन किए थे, उसको कैसे पहचानेंगे इसके बारे में जाने थे। आज हम लोग ठोस के जो दूसरा प्रकार है, जिसको हम लोग अक्रिस्टलीय ठोस, अंग्रेजी में एमॉर्फस सॉलिड कहते हैं, उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो अक्रिस्टलीय ठोस एमॉर्फस सॉलिड ये ग्रीक वर्ड एमॉर्फोस से बना है। एमॉर्फोस के मतलब होता है आकृति नहीं होना, यानी जिसका शेप डिफिनिट नहीं है, वैसे ठोस को हम लोग एमॉर्फस सॉलिड अक्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। इसके अवयवी कणों की जो व्यवस्थाएं होती है लघु परासी यानी शॉर्ट रेंज ऑर्डर होता है। यानी कहने का मतलब है कि अगर आप ए, कोई इस तरह का जो ठोस है अक्रिस्टलीय, जैसे आप उदाहरण के तौर पर प्लास्टिक, रबर, ग्लास, लकड़ी, ये सब को ले लें और इसका अध्ययन करें तो आप पाएंगे कि प्लास्टिक के थोड़े थोड़े हिस्सों में जो उसके कणों का जो अरेंजमेंट है, सजावट है, व्यवस्था है, वो रेगुलर पैटर्न में नहीं है, बल्कि उसका जो पैटर्न है वो चेंज कर रहा है। इसका कोई ज्यामितीय आकार नहीं होता है। इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है, जिसको हम लोग गलनांक कहते हैं, वो डिफिनिट नहीं होता है। जैसे आप आए दिन देखते होंगे कि प्लास्टिक की या रबड़ की वस्तु आग के संपर्क में आता है तो पिघलने लगता है। ऐसा नहीं है कि जब उसको आप आग पर रखेंगे तो एक निश्चित टेम्परेचर पहुंचने के बाद पिघलेगा, जबकि जैसे ही आग में डालते हैं तो मेल्ट करना यानी पिघलना शुरू कर देता है। यानी कहने का मतलब है कि बहुत कम टेम्परेचर पर भी वो मेल्ट करके लिक्विड में बदल जाता है, अधिक टेम्परेचर पर भी, जिसको हम लोग लिख सकते हैं कि ताप के एक परास में धीरे धीरे नरम पड़ता है, नरम पड़ता है माने पिघलता है।
उसके पिघलने के लिए एक निश्चित अमाउंट ऑफ हीट, कहने का मतलब definite amount of enthalpy of fusion नहीं होता है, यानी एक निश्चित अमाउंट ऑफ हीट की ज़रूरत नहीं होता है, बल्कि जैसे ही वो आग के संपर्क में आता है तो अपने फॉर्म को चेंज करने लगता है और द्रव में बदलने लगता है, या सीधा सीधे आप बोल सकते हैं कि उसका गलनांक, जिसको अंग्रेजी में हम लोग कह रहे हैं मेल्टिंग पॉइंट, निश्चित नहीं होता है। इसके अलावा और भी एमॉर्फस सॉलिड के गुण होते हैं जिसको हम लोग देख रहे हैं। तो हम लोग एमॉर्फस सॉलिड के गुण देख रहे थे कि उसके जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का अरेंजमेंट होता है वो शॉर्ट रेंज ऑर्डर होता है, उसका मेल्टिंग पॉइंट डिफिनिट नहीं होता है, एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन डिफिनिट नहीं होता है। आगे जो गुण है इसको हम लोग स्यूडो सॉलिड कहते हैं या अतिशीतित द्रव कहते हैं, क्योंकि इसका गुण द्रव के गुण से मिलता जुलता होता है। द्रव के जैसा ये फ्लो करता है, यानी इसमें द्रव के जैसा प्रवाह करने की प्रवृत्ति होता है। इसको आप एक उदाहरण से आसानी से समझ सकते हैं। जो ओल्ड बिल्डिंग है उसके जो दरवाजे और खिड़कियां होती है, खास करके खिड़कियां में जो ग्लास पेंस लगा हुआ है, यानी ग्लास जो लगा हुआ है उसके पल्ले में, खिड़कियों के जो पल्ले होते हैं लकड़ी के बीच में या स्टील के बीच में जो ग्लास लगा होता है, शीशा जो लगा होता है, ओल्ड बिल्डिंग के जो खिड़की के जो पल्ले हैं स्टील या लकड़ी के, उसमें जो शीशे लगे हुए हैं उसको आप ध्यानपूर्वक देखिएगा, ऑब्जर्व कीजिएगा, तो आप पाइएगा कि उसका नीचे का जो लेयर है, जैसे ये नीचे का जो लेयर है वो मोटा हो गया है, यानी थिक हो गया है, और ऊपर का जो लेयर है वो थिन हो गया है। तो आपके दिमाग में बात आएगा कि ऐसा क्यों होता है। तो मैं बता रहा हूँ कि ग्लास जो है, शीशा जो है, एमॉर्फस सॉलिड है।
और इसका गुण जो होता है लिक्विड के जैसा होता है, यानी इसके कण फ्लो कर रहे हैं। टेम्परेचर जब बढ़ता है तो उसके कण, अवयवी कण ऊपर से कहाँ आता है, नीचे की तरफ आता है, फ्लो कर रहा है, धीरे धीरे फ्लो करता है। इसीलिए आपको मैंने बताया कि ओल्ड बिल्डिंग यानी बहुत साल पुराना बिल्डिंग के दरवाजे और खिड़की में जो ग्लास पोन लगे हुए हैं उसको आप ध्यानपूर्वक देखिएगा तो नीचे वाला मोटा हो गया, ऊपर वाला, इसके मतलब है कि ये जो अक्रिस्टलीय एमॉर्फस सॉलिड है उसके कण फ्लो कर रहे हैं, जिसकी वजह से नीचे वाला मोटा हो गया है और ऊपर वाला पतला हो गया है, यानी इसमें लिक्विड का गुण पाया जाता है, इसीलिए इसको सुपर कूल लिक्विड भी कहा जाता है। झूठा सॉलिड है यानी फॉल्स सॉलिड है, आभासी सॉलिड है, इसमें सॉलिड का गुण ना होकर लिक्विड का गुण है। जब एमॉर्फस सॉलिड को आप तेज धार वाले औजार से काटिएगा तो वह दो टुकड़ा में तो बट जाएगा, लेकिन दोनों टुकड़े का जो सतह होंगे वो प्लेन नहीं होगा, स्मूथ नहीं होगा, यानी समतल नहीं होगा और चिकना नहीं होगा। जैसे आप प्लास्टिक को काट के देखिएगा घर पर, शीशा को काट के देखिएगा, अगले क्लास में हम आपको काट के भी दिखाएंगे। उसी तरह रबड़ को काट कर देखिए, लकड़ी को काट के देखिए, तो काटने के बाद दो टुकड़ा में तो बटेगा, लेकिन दोनों टुकड़े के जो सतह होंगे, जनित सतह जो होंगे, नया जो सतह होंगे, वो प्लेन और स्मूथ नहीं होगा, और ये एमॉर्फस सॉलिड का एक गुण है। अगला है ये समदैशिक प्रकृति के होता है। समदैशिक को अंग्रेजी में हम लोग कहते हैं आइसोट्रॉपिक। आपने पिछले क्लास में क्रिस्टलीय ठोस, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड, उसका गुण आपने देखा था और उसके गुण में आपने पढ़ा था कि विषम दैशिक प्रकृति के होता है, यानी जो उसके डिफरेंट डायरेक्शन में फिजिकल प्रॉपर्टी का जो मान है वो डिफरेंट है, लेकिन एमॉर्फस सॉलिड के डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट डायरेक्शन में जो फिजिकल प्रॉपर्टीज का मैग्नीट्यूड होगा वो डिफरेंट नहीं सेम होगा, डिफरेंट नहीं सेम होगा। और जिस पदार्थ के डिफरेंट डायरेक्शन में फिजिकल प्रॉपर्टीज का मैग्नीट्यूड सेम होता है उसको आइसोट्रॉपिक कहा जाता है। आइसोट्रॉपिक मतलब इसके विभिन्न दिशाओं में फिजिकल प्रॉपर्टीज जैसे अपवर्तनांक, विद्युत चालकता, इत्यादि का मान मान समान होगा, समान होगा। अब हम लोग एमॉर्फस सॉलिड का कुछ उदाहरण देख लें जो कि आपके आसपास में भरे पड़े हैं, जैसे plastic, rubber, glass. Amorphous solid के एग्जाम्पल्स: प्लास्टिक, रबर, सीसा, लकड़ी, वुड इत्यादि। ये सब एमॉर्फस सॉलिड के बहुत ही सामान्य उदाहरण हैं जो आपको कहीं भी देखने को मिल जाता है। अब बच्चों, जो हम लोग पिछले क्लास और आज पढ़े उस पर कुछ सवाल है, उसको हल करने जा रहे हैं। तो बच्चों, आपका जो पहला सवाल है, उम्मीद है कि आप लोग बताइएगा, ठोस कठोर क्यों होते हैं? यानी ठोस देखिएगा, उसको दबा करके तो लगेगा कि रिजिड है, कठोर है। तो आप लोगों ने ठीक ही बोला कि उसके बीच जो इंटरमोलेकुलर फोर्स होता है वो बहुत ही स्ट्रांग होता है, जिसको हम लोग प्रबल कहते हैं। अंतर आणविक जगह जो है वो बहुत ही कम होता है और इसके कणों का जो स्थान है, अवयवी कणों का, जिससे ये बना हुआ है, वो निश्चित होता है। तो ये तीन गुण के वजह से ठोस कठोर होता है। और उसके कणों बताए थे कि जो ठोस होता है उसके कण केवल ऑसिलेटरी मोशन करता है, ट्रांसलेटरी और रोटेटरी मोशन नहीं करता है। तो आपको बच्चों ये समझ में आया होगा कि ठोस कठोर क्यों होता है, और आपके बहुत सारे साथियों ने सही उत्तर दिया। अब आपका अगला प्रश्न है, तो बच्चों हम लोग का अगला सवाल है प्रश्न 1.2 इन टेक्स्ट का, ठोसों का आयतन निश्चित क्यों होता है? हम लोग पढ़े थे कि ठोस का आयतन और आकार निश्चित होता है, तो बतलाइए आप लोग, ठीक ही बतलाएं, बिल्कुल सही है। ठोसों का आयतन निश्चित इसलिए होता है क्योंकि इंटरमोलिकुलर स्पेस, अंतरा आणविक जगह बहुत ही कम होता है। अवयवी जो कण है यानी ठोस के जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है उसका स्थान निश्चित होता है और केवल ऑसिलेटरी मोशन करता है।
जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं उसका गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी नगण्य होता है, इसीलिए इधर उधर मूवमेंट नहीं होता है, केवल ऑसिलेशन होता है। अब हम लोग का जो प्रश्न 1.3 है उसमें ये बतलाना है कि कौन एमॉर्फस सॉलिड है और कौन क्रिस्टलाइन सॉलिड है। तो हम लोग इसमें करेंगे जैसे आपको दिया हुआ है polyurethane, naphthalene, benzoic acid, Teflon, potassium nitrate, cellophane, polyvinyl chloride, रेशा कांच, ग्लास रेजिन, तांबा। तो आपको इसमें बतलाना है कि कौन एमॉर्फस सॉलिड है और कौन क्रिस्टलाइन सॉलिड है। पीछे आप लोग पढ़े ही हैं कि प्लास्टिक, रबर, ग्लास, वुड ये सब मुख्य रूप से एमॉर्फस सॉलिड है और बाकी अधिकांश सॉलिड क्रिस्टलाइन सॉलिड है। तो उम्मीद है कि आप लोग आसानी से इसमें चुन लेंगे कि कौन-कौन एमॉर्फस है और कौन-कौन क्रिस्टलाइन है। तो आप लोग बतलाइए। तो बच्चे, जैसा आपको बताए थे कि ये जो प्रश्न 1.3 है इसमें आपको बतलाना है कि ये जो दिया हुआ है उसमें से चुनना है कि कौन-कौन एमॉर्फस सॉलिड है और कौन-कौन क्रिस्टलाइन सॉलिड है। तो आपको मैंने बतलाया था कि प्लास्टिक, रबर, ग्लास, लकड़ी ये सब एमॉर्फस है और बाकी अधिकांश जो है वो क्रिस्टलाइन सॉलिड है। तो आप लोगों ने आसानी से देखा कि आप लोगों ने आंसर चुन लिया कि कौन-कौन एमॉर्फस सॉलिड है। एमॉर्फस सॉलिड में जो आपके तरफ से उत्तर आया है polyurethane, Teflon, cellophane, polyvinyl chloride, रेशा कांच, जो बिल्कुल सही है। और बाकी जो बच गया वो कौन है? क्रिस्टलाइन सॉलिड है, जैसे नैप्थैलीन, बेंजोइक अम्ल, पोटेशियम नाइट्रेट और तांबा। आपको एक सवाल और हम करवाने जा रहे हैं। तो बच्चों, हमारा जो अगला सवाल है वह है एक ठोस के अपवर्तनांक का सभी दिशाओं में समान मान प्रेषित होता है। यानी एक ठोस आपको दिया गया है जिसका अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिंग इंडेक्स का वैल्यू उसके सभी दिशाओं में समान मान देता है, यानी उस रिफ्रैक्टिंग इंडेक्स का मान सभी दिशाओं में समान है। इस ठोस की प्रकृति पर टिप्पणी कीजिए।
इस सवाल का दूसरा जो हिस्सा है, क्या यह विदलन गुण पर प्रदर्शित करता है? तो सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि अपवर्तनांक एक फिजिकल प्रॉपर्टी है और इसका मान सभी दिशाओं में समान है, यानी यह ठोस जो है आइसोट्रॉपिक है। कैसा है? आइसोट्रॉपिक है, आइसोट्रॉपिक है, आइसोट्रॉपिक है। और आइसोट्रॉपिक जो होता है वो होता है amorphous solid, amorphous solid, amorphous solid. इसके मतलब जो आपको ठोस दिया गया है वो एमॉर्फस सॉलिड है। दूसरा कह रहा है कि क्या यह विदलन गुण प्रदर्शित करेगा। विदलन के मतलब हुआ क्लीवेज, क्लीवेज जिसको हिंदी में विदलन कहते हैं। क्लीवेज के मतलब हुआ कि इसको जब हम काटेंगे तो ये दो बराबर भाग में बट जाएगा। तो आपको मैंने बताया था कि एमॉर्फस सॉलिड जो होता है उसको जब आप तेज धार वाला औजार से काटिएगा तो दो हिस्से में बटेगा, लेकिन दोनों हिस्से का जो जनित सतह होगा वो रफ होगा, यानी स्मूथ नहीं होगा और प्लेन नहीं होगा। और स्मूथ और प्लेन नहीं होता है, इसके मतलब होता है कि वो दो, दो बराबर हिस्सों में नहीं बटा, दोनों हिस्से में कुछ न कुछ अंतर है। अगर बराबर बटता तो उसको कहते हैं क्लीवेज प्रॉपर्टी रखता है, क्लीवेज गुण प्रदर्शित करता है। लेकिन ये दो बराबर हिस्सों में नहीं बट रहा है क्योंकि इसके जो जनित यानी जो नया टुकड़ा जो बना उसका सतह चिकना यानी स्मूथ और समतल यानी प्लेन नहीं है। तो क्लीवेज प्रॉपर्टी, विदलन के मतलब हुआ क्लीवेज प्रॉपर्टी, क्लीवेज। तो क्लीवेज प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी एमॉर्फस के सॉलिड के द्वारा प्रदर्शित नहीं होता है। एमॉर्फस सॉलिड के द्वारा, या कह सकते हैं कि एमॉर्फस सॉलिड प्रदर्शित नहीं करेगा, नहीं करेगा। तो बच्चे आप लोग, उम्मीद है कि आप लोग बातों को ठीक से समझे होंगे, जैसा आप लोग बतला रहे हैं आंसर तो लग रहा है समझ रहे हैं। अब हम लोग इसके आगे अगले क्लास में क्रिस्टलाइन सॉलिड के type, crystal lattice, unit cell, ये सब पढ़ेंगे। तब तक आप लोग को ये कह रहे हैं कि ये सबको आप रिवाइज करते रहिएगा। चलिए अगले क्लास में हम लोग आप हम लोग मिलते हैं। तब तक के लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद।